हेलो दोस्तों, मैं नितेंद्र राजपूत स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel spoken English 365 पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वर्ड पावर एनहांसमेंट की एक वंडरफुल सीरीज़। सो दोस्तों, don't forget to subscribe this channel और as much as possible try to share this video. चलिए स्टार्ट करें। तो करना कैसा है दोस्तों इसको, इसमें there are two columns in this exercise. इसमें दो कॉलम है, column A and column B. I am going to explain column A. मैं कॉलम ए को एक्सप्लेन करूंगा और कॉलम बी जो है वो आपका पार्ट होगा, आपको करना है। कैसे करना है, जैसे यहाँ एग्जाम्पल दिया है, हेट मतलब होता है नफरत करना और उसी का सेम मीनिंग वाला सिनोनिम्स शब्द जो है वो है अभोर। जैसे तो या दोस्तों वर्ड कभी याद नहीं होते। If you want to remember words, if you want to retain words in your memory, so आपको उससे एक वंडरफुल सेंटेंस बना के रख लीजिए तो आपको हमेशा याद होगा। जैसे abhor the sin not the sinner, मतलब पाप से, जैसे महात्मा गांधी है said abhor the sin not the sinner, पाप से घृणा करें पापी से नहीं। तो इस तरह से आप देखा आपने कि हेट का जो सिनोनिम से सेम अर्थ वाला शब्द नफरत करने, घृणा करने के लिए अबहोर है और वो किससे स्टार्ट हो रहा है, ए से। सेम ऐसी ही आपको करना है एक्सरसाइज यहाँ पर कि जो भी शब्द whatever words are written in column A, you have to write down the synonyms of words written in column A in column B, but the condition is that every word must start from the letter A. लेकिन सारे के सारे जो शब्द आप कॉलम बी में लिख रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारे जो है every word must start from the letter A. जैसे पहला शब्द है कैलेमिटी, मतलब त्रासदी, नुकसान। जैसे नेचुरल कैलेमिटी बोलते हैं हम, प्राकृतिक आपदा जो होती है। A few days back a natural calamity took place in Uttarakhand, a lot of people lost their lives. तो ये जो होता है कैलेमिटी होती है। तो कैलेमिटी का आपको क्या करना है, सिनोनिम से सेम मीनिंग वाला शब्द ढूंढना है, वो कॉलम ए में लिखना है। बट कंडीशन इज़ दैट ये जो वर्ड आप कोई भी वर्ड जो सिनोनिम से ढूंढ रहे हैं वो स्टार्ट होगा ए से। सेकंड जो वर्ड है रिगेल। रिगेल मतलब होता है मनोरंजन करना, एंटरटेन करना। जैसे आपके घर में गेस्ट आते हैं तो we have to regale them, उनको एंटरटेन करना पड़ता है, नहीं तो वो बोर नहीं हो जाएंगे, उनको हम पार्क ले जाते हैं, मूवी दिखाते हैं, सो इसको कहते हैं रिगेल करना। तीसरा होता है कंसीट, मतलब जब आप कोई गेम खेलते हैं दोस्तों तो एक दो पार्ट होते हैं, हार होती है जीत होती है, ठीक है। यदि आप हार जाते हैं तो भी एक सम्मान के साथ अपनी हार को स्वीकार करना चाहिए। तो आप इंग्लिश में कैसे कहेंगे, I concede my defeat. Next word है clumsy, anything that looks bad, हर वो चीज़ जो बुरी दिखती है उसको अपन बोलते हैं क्लमजी। जैसे किसी की हेयर स्टाइल है, your hair style is very clumsy, बहुत गंदी लगती है तो उसे क्लमजी कहें। जेन्युइन मतलब होता है असली, सच्चा, original. If you have genuine interest so learning becomes easier for you. यदि आप कोई भी चीज़ दिल से सीखना चाहते हैं, आपका जो इंटरेस्ट है वो किसी ने थोपा नहीं है, अपने आप अंदर से आया है, जेन्युइन है, तो आप कोई भी चीज़ बड़ी आसानी से सीख जाते हैं। स्टबर्न मतलब होता है जिद्दी। जैसे बच्चे होते हैं, children are stubborn by nature, if they sometimes they cry for moon, कभी कभी बोलते हैं हमको ता, तारे ला के दो, आसमान ला के दो, या फिर मून ला के दो। तो ये क्या होता है, क्योंकि ये तो बच्चों का नेचर ही होता है।
नेक्स्ट वर्ड है आपका मीडियोकर, मतलब होता है सामान्य, जैसे ना तो ज़्यादा अच्छा ना तो ज़्यादा बुरा। Mahatma Gandhi was a mediocre student. Next word है आपका हाइट, मतलब तो जानते हैं ऊंचाई होती है। हेराल्ड मतलब होता है घोषणा करना, शुरुआत कर देना, एक घोषणा करती है। जैसे mobile technology has heralded a new era. एक मोबाइल ने आजकल क्या कर दिया कि पूरी दुनिया जो है, the whole world is in your fist, पूरी दुनिया जो आपकी मुट्ठी में है मोबाइल के कारण। ठीक है, पहले कहा जा, जाता था ना कर लो दुनिया मुट्ठी में, तो हो गई, अब सारी चीज़ें आपके मोबाइल से, तो इसको कहते हैं अपन हेराल्ड करना, मतलब एक नए युग की घोषणा करना। किल मतलब मारना, हत्या करना। रिनाउंस मतलब होता है त्यागना। गौतम बुद्धा है had everything at his disposal. Gautam Buddha had everything at his beck and call, but he was fed up with this physical world. One day he renounced this physical world and went to the forest and he did penance and he got enlightenment. और उनको क्या मिला? एक एनलाइटनमेंट मिला, एक जागरण हुआ उनका। तो रिनाउंस मतलब होता है छोड़ना। महात्मा गांधी ने क्या कहा है? Mahatma Gandhi has said renunciation is the key to success. यदि आप कुछ पाना चाहते हैं तो त्याग ही वो चीज़ है जिससे आप हर चीज़ को पा सकते हैं। ठीक है, फ्यूरी मतलब होता है गुस्सा, जैसे बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है उसको बोलते हैं फ्यूरी। जैसे we are facing nature's fury in the form of flood, in the form of earthquake. सब रिच तो आप जानते हैं अमीर होता है, सफिशिएंट मतलब पर्याप्त होता है, सरप्राइज मतलब आश्चर्यचकित करना होता है, प्राउड मतलब गर्व होता है, टायरेंट मतलब तानाशाह। These days China is behaving as a tyrant. अभी जो चाइना का नेचर है वो कैसा है? टायरेंट है, because China is imposing its wishes on the poor and undeveloped country. अपनी जो इच्छाएं वो अनडेवलप्ड कंट्री पर थोपता जा रहा है। फ्रेंडली मतलब होता है इसके बाद होता है इंसेप्शन। इंसेप्शन मतलब होता है शुरुआत। I, if I want to maintain, if I want to sustain, if I want to make a big, big organization, a quality organization, a good organization, I have to maintain quality since inception. यदि मुझे कोई भी चीज़ अच्छी बनानी है तो मुझे from the very first day I have to maintain quality, मुझे क्वालिटी मेंटेन करना पड़ेगा। तो इसको बोलते हैं इंसेप्शन मतलब शुरुआत। रिफ्रेन मतलब होता है दूर रखना। जैसे youngsters should not refrain, refrain themselves from voting. बच्चों को, यंगस्टर्स को अपने आप को वोटिंग से दूर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि they are the future of the nation, क्योंकि वही तो देश का फ्यूचर है। रिफ्रेन मतलब होता है, जैसे रिफ्रेन को आप याद रख सकते हैं रेन से, जैसे mother make, mother makes us refrain from rain, ऐसा भी बना सकते हैं कि माँ हमें रेन से, बारिश से दूर रख, रखती है ताकि हमें सर्दी ना हो जाए, कोल्ड एंड कफ ना हो जाए। तो आप इस तरह से इसको मेमोराइज कर सकते हैं। इनवाइट मतलब होता है अटैक करना, जैसे Mohammad Ghaznavi invited India 17 times. Friendly मतलब होता है दोस्ताना, मिलनसार। रिवेंज मतलब होता है बदला। People say that snake takes revenge, लोग कहते हैं कि सांप बदला लेता है।
एग्जॉर्बिटेंट मतलब होता है महंगा, anything that you can not afford easily. जैसे आजकल स्कूल की fees, school fees is exorbitant, room rent is exorbitant. जो भी चीज़ आप आसानी से अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो, महंगा है, तो उसको एग्जॉर्बिटेंट कहते हैं। लेसन मतलब होता है कम करना। जैसे Mahatma Gandhi could not lessen the hatred of Britishers, मतलब महात्मा गांधी अंग्रेजों की नफ़रत को कम नहीं कर पाए। ग्रीड मतलब होता है लालच। पहले कहा जाता था कि यार लालच बुरा है, लालच बुरा है, greed is bad, greed is bad, but आज लालच क्या है, अच्छा। यदि आप सीखना चाहते हैं, कुछ अपना ज्ञान बढ़ाना चाहते हैं, यदि अच्छी चीज़ों का नॉलेज है जिससे समाज का वेलफेयर हो सकता है, तो ये ग्रीड क्या है, अच्छा है। तो sometimes greed is also good. Shrewd मतलब होता है चतुर, ह्यूमिलेट मतलब होता है अपमान करना, काउंटेनेंस मतलब होता है दिखना, दिखावा, दिखाना, मतलब दिखा, दिखना जो होता है उसको काउंटेनेंस कह रहे हैं। चेहरा भी कहते हैं, चेहरा। जैसे she has a pleasant countenance, उसका जो चेहरा है खुशी देने वाला है, सो बोलेंगे she has pleasing countenance. Bold मतलब बहादुर, एनिमिटी मतलब दुश्मनी, बैड मतलब बुरा होता है, स्किल मतलब कला होती है, हॉस्टाइल मतलब दुश्मनी, दुश्मन होता है, ठीक है, हॉस्टाइल मतलब दुश्मन। तो ये these are very important words. आपको क्या करना है, एक ब्लैंक पेपर लेना है, जो जो वर्ड मैं बोलता जा रहा हूँ उनका सिनोनिम्स आपको बिना किसी हेल्प के खुद you have to try to write down yourself. इससे आपको ये पता चल पाएगा कि आपका जो word power है वो कैसा है। यदि आपका word power साउंड नहीं है तो आपको you need to do practice. Okay friends, good day, good luck, take care.